हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इंस्टेंट फेयरनेस और इंस्टेंट ग्लो लाने के लिए होममेड पैक बनाने का बहुत ही आसान सा तरीका। किसी भी पार्टी या फंक्शन में जाने से पहले आप इस पैक को लगाएं तो आपकी स्किन फेयर और ग्लोइंग लगेगी। तो इसी वीडियो में दिखाने वाली हूँ कि इसका क्या रिजल्ट है। fairness pack बनाने के लिए मैंने कांच का एक जार लिया है। तो अब हम इसमें दो चम्मच सफ़ेद चावल जो हम खाने के लिए बनाते हैं वही चावल है तो डाल देंगे और साथ में एक कप पानी डाल देंगे और इसका ढक्कन लगाकर 24 से 36 घंटे के लिए रख देंगे, कम से कम 24 घंटे। तो इधर मैंने डव साबुन लिया है, छोटी पैकिंग ली है। तो इसमें से हाफ साबुन को हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। तो ये पैक बनाने के लिए आप डव साबुन ही यूज़ करें। दो चम्मच के करीब हमें डव साबुन ग्रेट किया हुआ चाहिए। तो कुछ इस तरह से मैंने हाफ साबुन को ग्रेट कर लिया है। चावल पानी में भिगो कर रखे हुए 24 घंटे हो चुके हैं। मैंने पहले से ही इन्हें भिगो कर रखा हुआ था, तो अभी हम इनको छान लेंगे। ये पैक बनाने के लिए हमें सिर्फ चावल का पानी ही चाहिए। और अब मैंने इसमें डव साबुन जो हमने ग्रेट किया था वो डाल दिया है। तो इसे चम्मच से मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे और एक चम्मच मिल्क पाउडर डालेंगे और इन सबको मिक्स कर लेंगे। इस पैक को आप पहले से बनाकर रख सकते हैं। तो अब इसे गैस पर रखेंगे और इसे पका लेंगे। इसे थोड़ा सा गाढ़ा होने देंगे। तो इसमें हमने कॉर्नफ्लावर डाला है तो उसकी वजह से ये गाढ़ा हो जाएगा। तो कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। पाँच से सात मिनट के लिए हम इसे स्लो गैस पर पकाएंगे, जब तक कि ये थोड़ा सा और गाढ़ा नहीं हो जाता। बीच-बीच में हम इसे हिलाते रहेंगे।
तो अभी 10 मिनट हो चुके हैं, गैस को ऑफ करेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। और ठंडा होने पर इसमें आधा नींबू का रस डाल देंगे और इसे भी साथ में मिक्स कर लेंगे। fairness pack बनकर तैयार है। इसे कांच की किसी बोतल में डालकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं हम 10 दिन के लिए। तो आप इसे पहले से ही बनाकर रख सकते हैं। और अभी मैं इसे आपको अपने हाथ पर लगाकर दिखाऊंगी कि इसके कैसे रिजल्ट हैं। और इस पैक का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आप इसे बेफिक्र होकर यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मैं अभी अपने हाथ पर इसे लगाकर आपको दिखाती हूँ। तो एक चम्मच मैंने ये पैक अपने हाथ पर लगा लिया है और पैक को लगाकर हम 2 से 3 मिनट के लिए इसे अच्छे से मलेंगे। और फिर 10 से 15 मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे जब तक कि ये सूख ना जाए। तो अभी 10 मिनट हो चुके हैं। तो अब एक गीले टॉवल से मैं इसे साफ करके आपको दिखाती हूँ। तो फ़र्क आप खुद ही देख सकते हैं। तो इससे स्किन लाइट लगती है और क्लियर लगती है। दोनों हाथों में आप फ़र्क देख सकते हैं। तो आप इसे एक दिन भी छोड़कर लगा सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you for watching my video.